अज हम जो आपके साथ रेसिपी शेर करने चारे हैं यह रेसिपी चिकन मटन बीफ किसी में भी आप बना सकते हों और यह ग्रेवी जो है टमेटो और पटेटोस की ग्रेवी हैं तो देखिए हमने यहाँ पर लिया है आट से नौ टमाथर और इसमें हम पांच टमेटोस को रख इर बमबा और जो जो बचे हुँ Zenya उसके हम एक प्यूरी बना लेंगे मिकसी के जार में पीस लेंगे और तीन हम पटेटो लेंगे और उसे कट कर लेंगे इस तरह से एक बढ़तन Μे अऊईल लेंगे जब ऑईल हमारा गरम हो जाएगा हम टृक्ट जार्पना हम क जब इस तरह से यह ब्राउन होने लगेंगा तो हम इसे निकाल लेंगे उसी ओईल में हम कटके होवे टामाटर्स डालेंगे और साथी में इसमें जाएंगा वन टी स्पून अद्रकलेसन का पेस्ट टू टी स्पून लाल मिर्चों का पाउडर हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर टू टी स्पून धनिया पाउडर मैं अकसर अपने क्रेवीज में एवरेस्ट का दीखा लाल यूज करती हूँ जो कलर ज्यादा होता है उसमें और तेज नहीं होती है इसके लिए आप अगर कोई और मिर्ची यूज करें तो आप थोड़ा सा चेक कर लें कि आपकी रेट चेली पाउडर कैसा है अब इसी के अंदर हमने जो टेमेटो की प्यूरी बनाएं थी वो डाल देंगे और इससे भूनेंगे अच्छी तरह से थोड़ा सा भून जाने के बाद हम इसके अंदर मटन बीफ गोष्ट कुछ भी दाल सकते मेरे पास बॉइल किया हूवा मटन था तो मैंने वो डाला है और साथ ही में इसमें हमने दाले हैं चाल से पांच हरी मिर्ची साबित हरी मिर्चे हैं अगर आपके पास बॉइल किया हूवा मटन ना हो तो आप डायरेक इसके अंदर फ्रेश मटन भी डाल सकते हो यह इसमें गल जाएगा साथ मही में हम इसमें डालेंगे फ्राइ किये हुवे पटेटो यानि के आलू और हम इसे भूनेंगे नमक भी डाल दिया हमने नमक हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे अर्से अच्छी तरह से भून लेंगे यह देखे इस तरह से ची तरह से हमारा मसाला पूरा भून चुका है और इसका पूरा ओइल उज आउट होने लगा है अब इस स्टेज पे हम इसके अंदर डालेंगे पानी पानी आप अपने ग्रेवी की थिकनेस के हिसाब से डाले लेकिन यह ग्रेवी पतली ही अच्छी लगती है ज्यादा थिक खाने में मजा नहीं आता है तो इसके लिए मैंने इसमें दो ग्लास पानी डाला है उपर से हम इसके अंदर डालेंगे होम मिट गरम मसाला पाउडर जो हमने हाफ टी स्पून लिया है और हरा धनिया हमने कट करके इसमें डाला है फ्रेश हरा धनिया अरब हम इसे थोड़ी दिर बॉयल आने के लिए यूँ ही छोड़ देंगे पांच मिनिट के लिए हम इसे लो फ्लेम पर बॉयल आने के लिए छोड़ देंगे देखे हमारे ग्रेवी बनकर तयार हो गई है तो हम इसे निकाल लेंगे देखे मटन आलू गोष्ट की ग्रेवी हमारी बिलकुल बनकर तयार हो चुकी है हमने इस मिटामेटोस का भी इस्तिमाल किया है और खाने में बहुत टेस्टी होती है और स्पेशली बच्चे से राइस के साथ खाना बहुत पसंद करते हैं हमारे यहां बच्चे राइस के साथ खात झालेंग